असलाम वालेकूम हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू मैंई जहारास की चेन आप सब कैसे हैं इंसलाख है रियेट से जरूर होंगे आज मैं आप सब के साथ स्प्रिंग रोल की रेसिपी शेयर कने वाली हूं इसे बनाना बहुत यासान है और साथ ही बहुत क्रिस्पी स्प्रिंग र के साथ टूर है विए मेर्य चानल कुछ जल जर सब्सक्राइब कर दिए तो है जल्दी से स्टार्रात करते है स्प्रिंग रोल की रेसिपी बनाने के लिए सबसे पहले हमें उसका प्त्ति तयार करना हुता है तो यहां पर मैने एक बाभल में 2 कपके करिभा ताल लिया है साथ ही मैं आधी चोटी चमचे करीब नमक डालेती हूं सबसे पहले हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे यहां पर हमें तेल नहीं डालना है आठे में श्रिफ हम नमक डालेंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका हम सॉफ्ट दो तैयार कर लेंग तरह हम पूरी का गोला करते हैं बिल्कुल उसी तरह से हम इसके गोले कर लेंगे तो देखे फ्रिंट्स मैंने इसापर 18 गोले तयार कर लिये हैं तो मैंने 6 पूरी के सगल में इसे बेल नहीं है तो यहां पर मैं क्या करूंगी एक एक गोलोंगी और शूखा मैड़ लगा कर में कęt इंचेन सी बने दे तो हैं इसका हम रोटी बनाँगे तो कैसे हैं इसका की बनाएंगे। 3 त्ह surprising करका आटा स्परिंग के सरbon और चर्ट का वी कुलेज़ दो कि रहा के वे में आपा कली हमें तरहीं ठीर से हमें और इसलिटका तूरा से क्लियर रोटी लहांrice 3 अवरोटी तैयार t shirt बिल्कुल हलके हाथ से प्रेसर करते हूए दबा कर हमें बेलना है चारों तरप गोल गुमाते वे इसे हमारी इसे थोड़ा Bड़े शेप पमें घ्लोधी घ्ल डेंगे हमें इसका भड़ा साइज बेल लिया है सब्सक्राइब एक नहीं दोगी तोगम है कि आलेगेते शचैनी सज्टोप के आता चलिकांगा निकाल यह अधर मैं सब्सक्राइब राख सब्सक्राइब निस घंक दाल जाने ऑद6-7 सब्सक्राइब безопас Never पटला बना है तो इसी तरह से मैं सभी रोती को खोल लेती हूं तो इस तरह से मैं इसे निकाल है इस तो मोजड़ निकालने के बाद फिर हम और बे कर लीनम दूसरे साइड से एक रोटी हमें निकाल लेना हैं पिर हम उसे पलट लेंगे से हम फ़रवर किया और नर कट दे आप देखि सकते हैं मैं एक रोट निकालती है फिर रोटी को फ़रवर्ट लेती हूं od आटा और तेल लगायए है बहुत आसानी से खुल जाता है तोड़ा साथ गर्म रहता है यहां पर अगर या इस तरह से ना निकल पाईं एक दो रोती तो बाकी इसने नीकल जाता है और बाकी के ना निकले तो आप उसे चकले पर रहकर भी निकाल सकते हैं एक दूसरे को तो इसी तरह से में बाटी को भी स KäX लख confirm भी को ऑगि चुछ ल्टी से को भी देख कर ले ख啦 मैं यहां पर 6 पूरी को बैल कर एक रोठीर हैं वह कुर तो थोरि को बेल कर कर इस तरह से रोटी कर खते। अगर आप फर्स टाम बनाना चाहती है तो दो रोटी का ही पहले बना कर देखी उसके बाद अगर आपका हाथ फ्री हो जाएगा तो आप एक साथ छे रोटी का भी बना कर इस तरह से तयार कर सकते हैं कितना जायें और हमारा फिरण रोल पती बिलकुल बनकर तेयार है इसे बनाना आसान है और यह लादत प्रिस्पी हो जर्टाओ तो अब मैं इसंफ accordance के लिए लिए और गल मंचाल orgt को ब向ia वहां है भी हइता है। वहां नीचे भी ही यह पर मैंने का च इकान स्टाफ़िंग करना है चिना पहले हुए तो नायो靠 जाएफ पर सब सकतिते हुआ यहां पर एक रोटी ले ले और इस तरह से इपको साइड में फॉल करना है घोल लगाना है इस तरह से अगर हम जब मैदे का गोल लगाते हैं तो हमारा तो इस तरह से आपको फोल कर लेना है सबसे अखिर में थोड़ा सा मैदे का गोल लगा कर अच्छी तरह से आप इसे चिपका ले तो लीजी हमारा स्प्रिंग रोल बिल्कुल तैयार है आप देख सकते हैं दोनों साइड से बिल्कुल बंद है खुलेगा नहीं तो इसी तरह से बना कर आपटी बना कर सफ्रिंग रोल बना सकते हैं सिंपल सा लोटी बेले यूं से बेक्ति तरह से फोल कर आप कर आप इसी तरह से अच्छा लगता है जितना आज मैं आप लोगों को बता रही हूं इस तरह से अगर आप बनाएंगे तो आपका स्ट्रिंग रोल बहुत क्रिस्पी बनेगा और खाने में माशाला बहुत ही अच्छा लगता है तो इस तरह से एक बार जरूर बना कर देखिए बहुत यासान सा रेसिपी है इस तरह बीषिपी आपके डिगने के अच्छा हो चाँ प्रयगा आप बस्तार हो कि इस नहीं रहा है तो आप अच्छा नहीं लगा इस चाँ अखे है लिए और इसे अप दीखेंसे में रख सकते हैं या फीर जिबलोग बैक उसमें भीविचे स्टोर कर रहने हैं पर दो आप को जि भी। प्रिंग रॉल के तरफ चलते हैं तो तो देखी मैंने सभी। यह सप्रेंग रोल तैयार करी। अब हम इसे रीडियोह 5-8 तरफ तरफ। स्टॉप के है hard to medium flame पर मैंने तेल पहले ही कर लिया है अब में यहां यहां पर करते हुए spring roll डालेते हूं तेल जादा यहां पर गर्म नहीं करना है, मीडियम फ्लेम पर हमें गर्म कर लेना है, अब हमें क्या करना है, दस से पंदरा मिट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पर इसे हम तलेंगे, ताकि इसका कलर भी अच्छा आए और बहुत ही क्रिस्पी बनेगा, इस तरह से अगर हम हाई फ्लेम पर अगर हम तलेंगे तो इसका कलर ज्यादा अच्छा नहीं आता है, और साथ ही क्रिस्पी भी ज्यादा नहीं बनेगा, अगर हम लो फ्लेम पर, मीडियम टू लो फ्लेम पर दस पंदर मिट के लिए इसे तलेंगे, तो बहुत आच्छा कलर भी आने वाला है, और साथ ही बहुत क्रिस्पी भी बनेगा, तो देखिए फ्रेंड्स मैंने इसे दस पंदर मिट के लिए स्टोप के मीडियम टूलो फ्लेम पर तल लिया है, और इसका कलर आप देख सकते हैं, माशालला बहुत अच्छा आया है, और साथ ही बहुत क्रिस्पी भी बन चुका ह तो चलिए मैं इसे तेल से चानकर निकाल लेती हूँ, इसे आप मन पसंद अपने चटनी के साथ खाएं या फिर आप इसे टोमैटो केचप के साथ भी खा सकते हैं, तो लीजी फ्रेंड्स हमारा क्रिस्पी स्प्रिंग रोल बिल्कुल बन कर तेयार है, इस माहे रमजान में इफ्तार के वक्त एक बास जरूर बना कर देखिए, आप लोगों को बहुत ही पसंद आएगा और साथ ही आपके घरवालों को भी बहुत ही पसंद आने वाला है, तो फ्रेंड्स अगर आज की रेसिपी आप लोगों को पसंद आई है, आप लोगों के लिए हिल्फ लगती ह तो प्लीज इस वीडियो को लाइक सेयर करना मत बुलिएगा अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ तो चलिए मिलते हैं एक ने रेसिपी के साथ अपना ख्याल रखें और मुझे दूआओं में याद जरूर रखें अल्ला हाफीज